नमस्कार दोस्तों दोस्तों आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं कि यदि आपका बैंक खाता एसबीआई अकाउंट के अंदर है, एसबीआई खाते के अंदर है, यदि आपका बैंक अकाउंट एसबीआई के अंदर है तो कैसे दोस्तों आप अपना जो एम पासबुक होती है, जिसको बोलते हैं डिजिटल एम पासबुक या फिर स्टेटमेंट जो होती है, उसे आप कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, तीन महीने या छः महीने जितने की भी हो, तो कैसे स्टेटमेंट आप डाउनलोड कर पाएंगे आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। यदि आपको भी जानना है तो वीडियो के साथ शुरू से लेकर अंत तक बने रहेगा। तो दोस्तों मैं हूं प्रकाश चौबे और आप देख रहे हैं हमारा चैनल Choubey Ji Technical. तो चलिए आज की जो कमाल की वीडियो है शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों देखिए, आपके पास होना चाहिए आ, मतलब एसबीआई का जो ऑफिशियल ऐप आता है जिसको बोलते हैं YONO SBI ऐप। इसके अंदर आपका यूजर नेम और पासवर्ड पता होना चाहिए, फिर आप इसमें लॉगिन कर पाएंगे। यदि आपको अपना यूजर नेम और पासवर्ड नहीं पता तो आप नीचे कमेंट करके बताइएगा, मैं उसके ऊपर वीडियो लेकर आ जाऊंगा कैसे आप बना सकते हैं। चलिए हम इसे ओपन करते हैं। यहाँ पर दोस्तों जैसे आप अपने मतलब यहाँ पर योनो SBI ऐप में आते हैं तो यहाँ पर आपका बैंक खाता नजर आएगा। अब आपको अपना स्टेटमेंट डाउनलोड करना है तो यहाँ पर देखिए अकाउंट पर क्लिक करना होता है और जैसे अकाउंट पर क्लिक करते हैं, पहले से दोस्तों काफ़ी सारा सिस्टम बदल गया है थोड़ा, इसलिए आपको मैं वापस बता रहा हूँ। तो वापस यहाँ पर आपको क्लिक करना होता है इसके ऊपर, जैसे आपका अकाउंट नंबर नज़र आ जाएगा, फिर आपको इस तीर वाला आइकन पे क्लिक करना है और जैसे आप तीर वाला आइकन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर क्या होता है ना कि आप देखिए, अब पहले अलग चीज़ आता था लेकिन अब सिस्टम बदला है। अकाउंट ट्रांजैक्शन स्पेंड एनालिसिस ऐसा लिखा हुआ नजर आता है, तो आपको ट्रांजैक्शन पे इस पर टच कर देना है। और जैसे ट्रांजैक्शन पे आप क्लिक करोगे ना तो यहाँ पर देखो आप आपने जो भी ट्रांजैक्शन किया हुआ होगा सब यहाँ पे नज़र आने शुरू हो जाएगा और आपको मैक्सिमम यहाँ पे डेढ़ सौ ट्रांजैक्शन देखने को मिल जाते हैं। अब यहाँ पर देखिए आपको अपना मतलब स्टेटमेंट जिसको बोलते हैं एम पासबुक उसे डाउनलोड करना चाहते हैं। हो सकता है कहीं काम पड़ रही हो या फिर लोन लेने में या फिर जो भी चीज़ है आपको मतलब स्टेटमेंट हो सकता है पड़ रही है। तो यहाँ पर देखिए आपको एक तीर का निशान नजर आ रहा होगा, इसके ऊपर आपको करना है क्लिक। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करोगे, क्लिक करने के बाद यहाँ पर देखिए थोड़ी देर लोडिंग लेगा और यहाँ पे देखो पीडीएफ डाउनलोडेड सक्सेसफुल ऐसा लिखा हुआ आ रहा है और एक पीडीएफ के रूप में आपको स्टेटमेंट डाउनलोड हो गया है। वो जो स्टेटमेंट आई है, जो पीडीएफ आई है, उसके अंदर क्या है, पासवर्ड लगा है। तो वो पासवर्ड ऐसे खुलेगा नहीं, उस पासवर्ड में क्या लगाना पड़ेगा, नौ अक्षर का पासवर्ड होगा जिसमें से फर्स्ट फोर डिजिट जो है आपकी date of birth होगी, मतलब कि date of birth होगी फर्स्ट फोर डिजिट। उसके बाद लास्ट फोर डिजिट आपका मोबाइल नंबर होगा, अंतिम चार मोबाइल नंबर के अंदर होगा। मान लीजिए आपका date of birth है दो पाँच उन्नीस सौ इक्यानवे और आपका मोबाइल नंबर है लास्ट का बारह सौ चौंतीस, तो आपका पासवर्ड क्या होगा, जीरो दो जीरो पाँच। देखिए दो और पाँच को केवल लिया है, उन्नीस सौ इक्यानवे को नहीं लिया है, केवल जीरो मतलब तारीख और महीने को लिया है, तारीख और महीने को लिया है, इसको नहीं लिया है, ठीक है, इसको नहीं लिया है, लेकिन इसके पीछे के चार अक्षर को लिया है। तो चलिए हम ऐसे कर देंगे, अपनी तारीख और मंथ डालेंगे, बीच में एट the rate का ऐसा चिन्ह लगाएंगे, देखिए बीच में ऐसा लगा हुआ है, और उसके पीछे अपने मोबाइल नंबर का अंतिम चार नंबर आपको डिजिट दर्ज करेंगे। चलिए ओके पे क्लिक करते हैं। अब दोस्तों हमने अपना स्टेटमेंट तो डाउनलोड कर लिया, लेकिन वो स्टेटमेंट गई कहाँ, कैसे उसे ओपन करेंगे। तो यहाँ पे क्या देखिए, आपको जाना है अपने फाइल मैनेजर ऐप में, मतलब जहाँ पर मोबाइल का फाइल मैनेजर होता है, फाइल मैनेजर लिखा हुआ है, इसके अंदर जाएंगे और जैसे हम इसे ओपन करेंगे, जो लेटेस्ट में देखिए यहाँ लिखा रहता है रिसेंट, तो रिसेंट में ही आपको देखने को मिल जाएगा एक यहाँ पे फाइल। तो क्या करना है, आपको इसके ऊपर ओपन करना है। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करते हो ना, तो अब यहाँ पर देखिए पासवर्ड पूछ रहा है और पासवर्ड आप कुछ गलत डालोगे तो देखिए ओपन पे क्लिक करते पासवर्ड इनकरेक्ट बता रहा है। पासवर्ड क्या डालना है, आपका डेट मतलब आपके जन्मदिन का तारीख और महीना वो डालना है, तो मैं डाल देता हूँ। तारीख और महीना डालने के बाद में आपको लगाना है एट द रेट, ये वाला ए जो होता है ना, ऐसा लगाना है। उसके बाद में दोस्तों अपना मोबाइल नंबर का अंतिम चार डिजिट आपको दर्ज करना है। मैं दर्ज करता हूँ और दर्ज करने के बाद दोस्तों पूरा पासवर्ड आपको ओपन पे क्लिक करना है। जैसे आप ओपन पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे देखिए ऊपर लिखा हुआ आ गया state Bank of India, आपका नाम लिखा हुआ नजर आ जाएगा, आपका एड्रेस, आपका बैंक अकाउंट का स्टेटमेंट और ये पूरी अकाउंट का स्टेटमेंट यहाँ पे निकल चुका है। ठीक है, तो दोस्तों यही तरीका है जिसके माध्यम से आप अपने एसबीआई बैंक का स्टेटमेंट, जिसको एम पासबुक भी बोलते हैं, वो आराम से आप घर बैठे मोबाइल के माध्यम से डाउनलोड कर सकते हैं कहीं पर भी यूज लेने के लिए। दोस्तों आपको जानकारी वीडियो कैसी लगी, आपको जानकारी वीडियो अच्छी लगी हो तो कृपया करके वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और साथ में दूसरे दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिएगा ताकि उनको इस बात की नॉलेज हो सके। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक अच्छी और शानदार वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।